दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज की वीडियो में हम आपको बताएँगे कि यदि आप कभी भी ज़मीन के सिविल केस को करते हैं या मान लीजिए आप एक वकील हैं और आपने केस ले लिया है तो उस केस को कैसे कोर्ट में अप्लाई करते हैं, फिर क्या प्रोसीजर होता है, जैसे मान लीजिए कब साक्ष्य देने पड़ते हैं, कब बहस होती है, कब आपकी फाइल ऑर्डर में लगेगी, तो पूरी प्रक्रिया मैं आपको समझाऊँगा। यदि आप एक वकील हैं तो भी बहुत ज़रूरी है, यदि मान लीजिए आप कभी भी कोर्ट केस करते हैं या करने की सोच रहे हैं, कभी किया है तो भी बहुत ज़रूरी है। इससे पहले आपसे कहूँगा कि यदि आप मुझसे किसी भी टॉपिक को लेकर संपर्क करना चाहते हैं तो callme4 एप के थ्रू संपर्क कर सकते हैं। इस ऐप की लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमने दे रखी है। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि मैं आपको दो उदाहरण दूँगा और बहुत ही महत्वपूर्ण उदाहरण होंगे और बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। देखिए, यहाँ पे मैंने एक उदाहरण जो दिया है वो दिया है धारा चौंतीस का, ठीक है। सपोज दैट मान लीजिए आपने कोई बैनामा कराया है या मान लीजिए आप कभी भी, यानी कि धारा चौंतीस में आप दाखिल खारिज के लिए दावा करते हैं न्यायालय से कि मान्यवर इस आधार पे मेरे जो मेरे नाम जो है वो दाखिल खारिज कर दिया जाए। सपोज दैट मान लीजिए आपने जो है आपने कोई ज़मीन नाम कराई और आपने जो है तहसीलदार के यहाँ दावा किया धारा चौंतीस में कि मान्यवर ये ज़मीन जो है मेरे नाम कर दी जाए, ठीक है। अब भाई मान लीजिए उस पर कोई भी विवाद नहीं है तो, तो वो ज़मीन आपके नाम कर देगा, ठीक है, आपने एप्लीकेशन दिया वो कर देगा। और यदि मान लीजिए उस पर विवाद है तो फिर यहाँ पे भाई चलता है कोर्ट केस, फिर पड़ती है उस पर तारीखें, फिर उसमें वादी होगा, प्रतिवादी होगा, फिर पूरा प्रोसेस होता है। तो अब प्रोसेस करेंगे कैसे वो आप समझ लीजिए। जैसे मान लीजिए आपने धारा चौंतीस में दावा किया कि मान्यवर जो है आप जो है ये आवेदन कर दें, तो मान लीजिए विपक्ष, सबसे पहला जो पॉइंट जो होता है वो पहले यही होता है कि आप दावा करते हैं। दूसरा जो विपक्ष जो होगा, किस जिस जिस किसी को भी ऑब्जेक्शन होगा, जिस किसी को दिक्कत होगी, जिस किसी का आयत होगा, वो आपके उस धारा चौंतीस के आवेदन पर जो आपने आवेदन किया है उस पर आपत्ति लिखेगा, आपत्ति दिलवाएगा अपने वकील से कि मान्यवर ये जो बैनामा किया है इस पर जो धारा चौंतीस के अधीन आवेदन किया गया है दाखिल खारिज के लिए वो फर्जी है, फलाने व्यक्ति ने फर्जी तरीके से बैनामा किया है, फर्जी तरीके से वसीयत, जो भी हो, जिस प्रकार ऑब्जेक्शन लगा रहा है। पहला जो होता है वो होता है विपत्ति आपत्ति ऑब्जेक्शन लगाता है कोर्ट में, ठीक है। अब मान लीजिए ऑब्जेक्शन लग गया आपके, तो फिर आपको जो ऑब्जेक्शन दूसरे पार्टी ने दिया है उस पर आपको उसका जवाब देना होगा। आपको देना होगा कि मान्यवर ये जो है ये बिल्कुल फर्जी तरीके से आपत्ति लगा रहा है, ये फालतू में हमारा टाइम बर्बाद कर रहा है, जो भी है आपको जवाब देना होगा, ठीक है। आपने जवाब दे दिया, उसके बाद विपक्ष भी हो सकता है जवाब दे, ठीक है। और उसके बाद जो अगला प्रोसेस होता है वो होता है वादी को साक्ष्य पेश करना होगा कोर्ट में। उसके बाद अगला प्रोसेस जो होता है वही होता है कि वादी को कोर्ट में साक्ष्य पेश करना होता है कि मैं ये जो धारा चौंतीस के अधीन जिस जमीन का दाखिल खारिज चाह रहा हूँ वो एक्चुअली हमारी है, आप साक्ष्य देख लीजिए, ठीक है। तो आपको साक्ष्य दे, देना देना पड़ेगा, ठीक है। तीसरे पॉइंट में चौथे पॉइंट में क्या होगा, आपने साक्ष्य दे दिया, उसके बाद साक्ष्य प्रतिवादी से लिया जाएगा, ठीक है। चौथे पॉइंट में प्रतिवादी से भी साक्ष्य लिया जाएगा, प्रतिवादी को कोर्ट में साक्ष्य पेश करना होगा, ठीक है। उसके बाद जो है, जो दोनों लोगों ने साक्ष्य दे दिए हैं कोर्ट को, फिर उसके बाद हो सकता है कि साक्ष्यों पे बहस हो, और हालांकि अक्सर साक्ष्यों में बहस होती है। देखिए, बहस होना इसलिए आवश्यक है कि पहली जो वादी है उसने भी साक्ष्य दिए, प्रतिवादी ने उसने भी साक्ष्य दिए। यदि वादी प्रतिवादी को एक दूसरे के साक्ष्य में जो भी डिफेक्ट मालूम पड़ता है, जो भी तथ्य गलत मालूम पड़ते हैं, तो दोनों जो भी न्यायाधीश है उसके सामने दोनों अपने अपने पक्ष रखेंगे, मान्यवर इसका साक्ष्य जो है वो गलत है, इसमें ये त्रुटि पाई गई, ये साक्ष्य जो है वो प्रमाणित नहीं है, ठीक है। तो दोनों साक्ष्यों को जब उस न्यायालय सुन लेगा, दोनों साक्ष्यों को देख लेगा, उसकी बहस भी सुन लेगा, उसके बाद जो है वो न्यायालय जो है वो आपकी फाइल ऑर्डर में लगाएगा और कुछ समय बाद ऑर्डर दे देगा। इसी प्रक्रिया को होने में कई वर्ष लग जाते हैं। अब देखिए, सपोज that मान लीजिए आपने बंटवारा के लिए आवेदन किया, ठीक है, तो बंटवारा के लिए यदि मान लीजिए, अभी तो मैंने आपको धारा चौंतीस का उदाहरण दिया था, यदि सपोज that आपने 116 में बंटवारा के लिए एसडीएम के यहाँ न्यायालय में केस किया, तो वहाँ पर आपको दावा करना होता है कि मान्यवर इतना रकबा है, मेरा अलग कर दीजिए, मेरा जो है लड़ाई लड़ाई झगड़ा होता रहता है। तो वहाँ पर जब आप दावा कर देंगे तो वहाँ पर पार्टियों के लिए नोटिस दे भेजा जाएगा, ठीक है। जो भी आपकी पार्टी है, जो भी आपके सह खातेदारक हैं जिनसे आप बंटवारा चाहते हैं, उनको न्यायालय द्वारा नोटिस भेजा जाएगा कि इस तारीख को आप आइए, और नोटिस की तामील होकर आपकी फाइल में लग जाएगी। फिर उसके बाद यही जो है यही प्रोसेस चलता है, ठीक है। आपत्ति देना, जवाब देना, एक दूसरे का साक्ष्य पेश करना, ठीक है। तो उसके बाद सब यही होती है बस बंटवारा के मामले में जो भी पार्टी है उन सबको नोटिस देना पड़ता है और नोटिस की तामील होने के बाद फाइल में लग जाने के बाद विधिवत रूप से यही प्रक्रिया अपनाई जाती है। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन जरूर दबा दें।